हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल इन्वेस्ट फॉरएवर में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। हम यहाँ पर काफ़ी सारी कंपनी जैसे कि PRAJ इंडस्ट्रीज हो गया, एज वेल एज यहाँ पर जे JB CHEMICALS हो गया, और यहाँ पर GUJARAT ALKALIES हो गया, GLS हो गया, यहाँ पर BERGER PAINTS हो गया और BAYER CORP आप जानती हैं, ADANI GAS और ADANI ENTERPRISES, इनके यहाँ नंबर देखने वाले हैं और देखेंगे कि किस तरीके से इनके नंबर आते हुए दिखाई दिए और कल यहाँ पर किन स्टॉक्स में यहाँ पर दमदार प्रदर्शन हो सकता है, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। देखिए बेल आइकन को हिट जरूर करिए क्योंकि जब भी हम वीडियो बनाते हैं तो आपके पास वो पहुंचे, क्योंकि काफी लोगों ने यहाँ पर बेल आइकन को हिट नहीं कर रखा है, जिसकी वजह से वीडियो उनके पास नहीं पहुंच पा रही है और जो हमारे हमें सब्सक्राइब करके रखे हैं उन्हें यहाँ पर वीडियोज नहीं मिल पा रही है, वो यहाँ पर सीख नहीं पा रही है। तो सीखने के लिए यहाँ पर बेल आइकन को जरूर दबाइए। और हम वीडियोज डालते रहते हैं, दो वीडियो आ चुकी है जहाँ पर एक कंपनी ने बोनस दिया और काफी बार बोनस दे चुकी है और कुछ स्टॉक जिनमें ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया है उसे यहाँ पर देखिए। यहाँ पर हमारे चैनल नितेश कुमार को भी फॉलो कर लीजिए, as well as Twitter Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ एक एक करके कंपनी के नंबर देखेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे ADANI ENTERPRISES के इनकम की बात करें, देखिए बीस हजार तीन सौ अठारह करोड़ रुपीस का यहाँ पर सारे के सारे ये स्टैंडर्ड नंबर है। ओके, आप चाहे तो यहाँ पर कंसोलिडेट नंबर चाहे तो उसे ही फॉलो कर सकते हैं। कुछ यहाँ पर ज्यादा डिफरेंस नहीं है तो आप इसमें ना ही उलझे तो भी ठीक है, और अगर देखना चाहते हैं फिर भी आप यहाँ पर थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर अ, सारे का सारी चीजें यहाँ पर आपको किस तरीके से के, अ, कौन सा बिजनेस क्या करता हुआ नजर आ रहा है वो सब चीज यहाँ पर आपको पता चलती हुई नजर आ जाएगी। तो एक बार जा, आप जाना चाहे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर चल लेते हैं तो हम यहाँ पर उसके रिजल्ट देख पाएंगे। एक मिनट दीजिए। हाँ, तो देखिए यहाँ पर कंसोलिडेट नंबर ये रहे, तो इन करोड़ में यहाँ पर नंबर है तो इकतालीस करोड़ छियासठ हजार टोटल इनकम हुई है इस बार की। इससे पहले एक क्वार्टर पहले पच्चीस हजार एक सौ इकतालीस करोड़ की इनकम थी और एक साल पहले बारह हजार सात सौ तीस। तो ईयरली बेसिस पे यहाँ पर कंपनी ने धुआंधार जैसे कहते हैं ना अच्छा परफॉर्मेंस दिया है इनकम के मामले में और यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस पे भी। एक्सपेंसेस जिसमें ये सारे के सारे एक्सपेंसेस है अगर उसे भी मिला दिया जाए तो चालीस हजार तीन सौ चार सौ तैतीस, इससे पहले चौबीस हजार था, इससे पहले बारह हजार करोड़ रुपए के आसपास का यहाँ पर एक्सपेंस था। तो ओवरऑल यहाँ पर इसे अगर हम टोटल एक्सपेंसेस टैक्सेस वगैरह सब चीज हटा देते हैं तो यहाँ पर जो total PAT profit after tax की अगर हम बात करते हैं चार सौ अड़सठ करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ है। एक साल पहले दो सौ पैंसठ करोड़ था, तो कंपनी ने काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस किया ईयरली बेसिस पे। एज वेल एज तीन सौ पच्चीस करोड़ का प्रॉफिट था वो चार सौ अड़सठ करोड़ का हो गया है। तो ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन रहा है और ईपीएस भी साथ साथ बढ़ते हुए नजर आ रहा है। ADANI ENTERPRISES की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ADANI ENTERPRISES ऑलरेडी यहाँ पर टॉप पे शेयर चल रहा है। ओके, कल मैंने आपको कुछ फैक्ट्स भी बताए थे, यहाँ पर वीडियोस को देख लीजिएगा। ADANI ENTERPRISES के मैंने यहाँ पर बताए हैं कि कौन से शेयर यहाँ पर महँगे नजर आते हैं, कौन से शेयर यहाँ पर बेकार हो सकते हैं, तो वो एक चीज देखिएगा। शेयर के आरएसआई वगैरह सब चीज यहाँ पर महँगी चल रही है, इस चीज को याद रखिए। शेयर काफी ओवरबॉट जोन में, ओवरबॉट जोन में चल रहा है, एज वेल एज इसे अगर अडानी के शेयर एक्चुअली ऐसे ही चलते हैं और कल की दिन में कुछ ना कुछ यहाँ पर हो सकता है, तो शेयर यहाँ पर अगर ट्रेड कर रहे हैं तो ट्रेड के पर्पज से ही रखिए, यहाँ पर उस और किसी पर्पज से शेयर को यहाँ मत रखिएगा, अदरवाइज यहाँ पर घाटा हो सकता है। और सत्ताईस सौ तैंतालीस इसका अगर हाई निकला तो यहाँ पर तेजी होती हुई नजर आ सकती है। अब बात करते हैं दूसरे शेयर की, ADANI GAS. इनकम की बात करें ग्यारह सौ उन्नीस करोड़, इससे पहले एक हजार पिछहत्तर, इससे पहले पाँच सौ तीस, तो ईयरली बेसिस पे इनकम बढ़ी है, क्वार्टरली बेसिस पे इनकम बढ़ी है। बट साथ साथ एक्सपेंसेस की बात करें तो ईयरली बेसिस पे एक्सपेंसेस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं लगभग तीन गुना, और क्वार्टरली बेसिस पे एक्सपेंसेस थोड़े से कम होते हुए नजर आ रहे हैं। और एक्सपेंसेस और टैक्सेस एंड ऑल सबको अगर हम निकाल दें तो प्रॉफिट की बात करें तो एक सौ अड़तीस करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ है। इससे पहले इक्यासी करोड़ का प्रॉफिट था लास्ट मार्च क्वार्टर में, और एक साल पहले जून में अगर बात करें तो एक सौ बयालीस करोड़ रुपए का प्रॉफिट था। तो कंपनी का क्वार्टरली बेसिस पे परफॉर्मेंस अच्छा है, बट ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस यहाँ पर थोड़ा सा कम होता हुआ नजर आया है, जो कि ईपीएस में भी आप देख सकते हैं। ADANI GAS की अगर हम बात करें तो ADANI GAS पे हम थोड़ा सा नजर डाल सकते हैं कि किस तरीके का परफॉर्मेंस ये कल की डेट में दे सकता है। तो परफॉर्मेंस थोड़ी सी यहाँ पर नेगेटिव रही है। शेयर ऑलरेडी यहाँ पर उन्नीस सौ से सीधे तैंतीस सौ रुपये पे गया है, तो कहीं ना कहीं शेयर ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में भी है, यहाँ पर ऑलरेडी भाग चुका है। यहाँ पर आरएसआई भी देखेंगे तो 81 82 के आसपास की आरएसआई है। हाई निकालने के लिए जो आज का हाई था तैंतीस सौ नब्बे, उसे यहाँ पर क्रॉस किया तो तेजी हो सकती है, बट अभी तेजी ना करे तो बेहतर रहेगा। और अगर इसका लो टूटा तो याद रखिए गिरावट होती हुई नजर आ सकती है, जो कि यहाँ पर अट्ठाईस सौ उन्नीस तक इसे लेके जा सकती है। तो ADANI TOTAL GAS थोड़ा सा, ये सबसे ज्यादा खतरनाक और सबसे महँगा स्टॉक्स यहाँ पर नजर आता है अडानी का, इसे थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं BAYER CORP साइंस की, काफी बेहतरीन कंपनी है। ओके, लोग यहाँ पर नहीं जानते इस कंपनी के बारे में, मल्टी बैगर रिटर्न दिए। इसके रिजल्ट की बात करें तो इसके रिजल्ट भी काफी बेहतरीन आए हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। इन मिलियंस में रिजल्ट है, टोटल इनकम सोलह हजार आठ सौ सोलह, इससे पहले एक साल पहले चौदह हजार थी, इससे पहले सत्तानवे सौ नब्बे थी। तो ईयरली बेसिस पे इनकम बढ़ी है, क्वार्टरली बेसिस पे इनकम बढ़ी है, जो कि काफी बेहतरीन चीज है। बस साथ साथ एक्सपेंसेस की बात करें वो भी बढ़ते हुए नजर आए हैं, बट एज कंपेयर टू अगर बात करें एक्सपेंसेस उतने नहीं बढ़े हैं। ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस बात करें आप यहाँ पर एक्सपेंसेस और सब काटने के बाद तो प्रॉफिट की बात करते हैं तो तीन हजार छब्बीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। इससे पहले पंद्रह सौ तेईस करोड़ का प्रॉफिट था, इससे पहले अगर एक साल पहले की बात करें पच्चीस सैंतीस। तो ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे कंपनी ने यहाँ पर मचा दिया है। कंपनी का ईपीएस भी देखेंगे अड़सठ का ईपीएस है, इससे पहले तैंतीस का, इससे पहले छप्पन का। तो कंपनी ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पे काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रही है। शेयर थोड़ा सा महँगा नजर आता है, ओके, शेयर महँगा इन द सेंस काफी ज्यादा प्राइस का यहाँ पर शेयर है, तो थोड़ा सा लगता है कि ऐसे शेयर नहीं खरीद पाएँगे, बट ऐसे शेयरों में ही पैसा बनता है। यहाँ पर देखेंगे गिरावट हुई थी, गिरावट के बाद शेयर ने लगातार जंप दिखाया और अच्छा खासा भागता हुआ नजर आया। और ये शेयर लगभग यहाँ पर देखेंगे इकसठ सौ रुपये से इकसठ सौ भी नहीं, और यहाँ पर देखेंगे तो लगभग पैंसठ सौ रुपए से एक लगातार गिरावट इसमें देखी गई है। अभी जिस तरीके के रिजल्ट आए कल के डेट में यहाँ पर ये शेयर धूम मचा सकता है, भाग सकता है, बट इसके साथ में यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है चौवन सौ अट्ठावन का, तो शायद कल इसे यहाँ पर टच करके नीचे आता हुआ दिखाई दे। और अगर इस लेवल को तोड़ता है तो याद रखिए बाइंग करिएगा छह हजार रुपए और इकसठ सौ के टारगेट के लिए। अब बात करते हैं एक और दूसरे स्टॉक्स की, तो दूसरा स्टॉक्स हमारे पास है BERGER Paint. BERGER Paint इन करोड़ में यहाँ पर रिजल्ट है, रिवेन्यू देखिए सत्ताईस सौ बहत्तर करोड़ के रिवेन्यू है, बाईस सौ छह करोड़ के एक क्वार्टर पहले थे और एक साल पहले अठारह सौ पंद्रह करोड़। तो कंपनी का क्वार्टरली और ईयरली दोनों बेसिस पे यहाँ पर परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन रहा है। टोटल एक्सपेंस भी देखिए उसी हिसाब से यहाँ पर क्वार्टरली और ईयरली दोनों बेसिस पे यहाँ पर एक्सपेंसेस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बट टैक्सेस और एक्सपेंस निकालने के बाद कंपनी का प्रॉफिट की बात करें दो सौ तिरपन करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जो कि एक साल पहले यहाँ पर 140 करोड़ का प्रॉफिट था। तो काफी बेहतरीन ईयर ऑन ईयर ग्रोथ दिखाई है और क्वार्टरली बेसिस पे भी कंपनी यहाँ पर प्रॉफिट में है, जो कि ईपीएस में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। कंपनी का ईपीएस अभी दो रुपये इकसठ पैसे का, इससे पहले दो रुपये सत्ताईस सत्ताईस पैसे का था, एक पैंतालीस का था। तो कंपनी की बात करें यहाँ पर BERGER Paints की, तो BERGER Paints ने भी यहाँ पर काफी बेहतरीन नंबर दिखाए हैं। अभी तक यहाँ पर ADANI GAS को छोड़ के यहाँ पर सारी कंपनी ने अच्छे खासे यहाँ पर परफॉर्मेंस दिया है। और जिस तरीके से नीचे यहाँ पर बॉटम बनाने के बाद यहाँ पर घूमता हुआ नजर आ रहा है, ये शेयर मुझे अभी शॉर्ट टर्म में यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट पे नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है कि इस पॉइंट पे तो जाता ही जाता नजर आ रहा है। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर की तरफ ध्यान दीजिए। सात सौ तिहत्तर का यहाँ पर टारगेट बनता हुआ नजर आ रहा है, 700 प्लस के टारगेट यहाँ पर बनते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी के रिजल्ट अच्छे आ गए हैं, जैसे कि बर्जर यहाँ पर एशियन पेंट यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। अब यहाँ पर BERGER Paints की बारी है और यहाँ पर ये उसके बाद दूसरा लार्ज कम, लार्ज का कंपनी का स्टॉक है, इसकी तरफ ध्यान देना है। याद रखिए ये अब अपने हाइज को निकाल के हुए नजर आएगा और मल्टी बैगर स्टॉक्स ऑलरेडी साबित हुआ है। अब बात करते हैं यहाँ पर एक और स्टॉक्स ग्लेनमार्क लाइफ साइंस। अभी आईपीओ आता हुआ दिखाई दिया था, उसके बाद से इसने हाई बनाया और लगातार लगातार गिरावट है, बट कंपनी ने इस बार के नंबर बेहतरीन पेश किए। टोटल इनकम देखिए उनचास सौ तिरानवे करोड़ के आसपास का यहाँ पर इनकम है। इससे पहले बात करें एक क्वार्टर पहले तो यहाँ पर इक्यावन सौ इक्यानवे करोड़ का था और एक, एक साल पहले की बात करें तो बावन सौ अट्ठासी करोड़ का यहाँ पर प्रॉफिट, यहाँ पर इनकम होती हुई दिखाई दी थी। तो इनकम थोड़ी सी यहाँ पर ढीली रही है। इसके अलावा यहाँ पर एक्सपेंसेस की बात करें, कंपनी के एक्सपेंसेस, यहाँ पर कंपनी ने एक्सपेंसेस कम करे। देखिए इनकम तो कम हुई है बट एक्सपेंसेस कंपनी ने और कम करते हुए दिखाई दिए पैंतीस सौ इकतीस करोड़। इससे पहले एक क्वार्टर पहले अड़तीस सौ, इससे पहले उनतालीस सौ उनतालीस करोड़ के, सॉरी मिलियन से रुपीस के आसपास थे। तो बात करें यहाँ पर इनकम भी क्वार्टरली ईयरली बेसिस पे कम हुई है और जिसकी वजह से यहाँ पर टैक्सेस एंड ऑल यहाँ पर काटने के बाद कंपनी का जो प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दिया है, कंपनी का प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दिया है यहाँ पर एक हज़ार सत्तासी करोड़ का। देखिए सॉरी करोड़ का नहीं, मिलियंस इन रुपीस मतलब लगभग 108 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। इससे पहले बात करें तो नौ सौ अट्ठासी, इससे पहले बात करें एक हज़ार नौ। तो यहाँ पर कंपनी का ईपीएस भी बढ़ रहा है, सब कुछ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ईपीएस थोड़ा सा ईयरली बेसिस पे कम है, बट कंपनी एक बेहतरीन कंपनी है, इसे जाके पढ़िएगा इसके इसके रिजल्ट और सब चीज, तो आपको चीजें समझ में आएगी। शेयर यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा था, यहाँ पर एक सपोर्ट है, बट मुझे लगता है यहाँ पर शेयर दोबारा भागता हुआ नजर आएगा और शायद यहाँ पर अच्छे खासे आपके रिटर्न्स बनते हुए नजर आएंगे। अब बात करते हैं GUJARAT ALKALIES। GUJARAT ALKALIES के रिजल्ट की बात करें तो कंपनी के यहाँ पर टोटल इनकम एक लाख तेरह हजार चार सौ बाईस लैक्स इन रुपीज है, इससे पहले एक लाख चौदह हजार था। तो क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पर कंपनी की इनकम कम हुई है, ईयरली बेसिस पे बढ़ी है। और प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करें तो बाईस हजार दो सौ सात मिलियन इन रुपीस। तो अगेन क्वार्टरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस थोड़ा सा डल रहा है, बट ईयर सॉरी ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पे कंपनी का प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया है और ईपीएस भी साथ साथ बढ़ा है। तो कंपनी ने अच्छा खासा यहाँ पर परफॉर्मेंस किया है। ओके, तो GUJARAT ALKALIES की तरफ आप ध्यान दे सकते हैं। ओके, GUJARAT ALKALIES एक अच्छी खासी यहाँ पर कंपनी नजर आती है। यहाँ पर निकाल देते हैं एक बार इसका चार्ट, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं GUJARAT ALKALIES काफी बेहतरीन कंपनी है। यहाँ पर यहाँ पर जाता हुआ दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा पेशेंस का वेट, पेशेंस का रखना पड़ेगा, काफी बेहतरीन यहाँ पर शेयर। JB CHEMICALS की बात करें तो यहाँ पर टोटल इनकम देख सकते हैं अठहत्तर हजार पाँच सौ सत्तर, इससे पहले बासठ, इससे पहले इकसठ, तो इनकम यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई है। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस थोड़ा सा कम हुआ है, बट क्वार्टरली बेसिस पे बढ़ता हुआ नजर आया। दस हजार पाँच सौ बीस, इससे पहले चौरासी सौ सत्तानवे, इससे पहले ग्यारह हजार नौ सौ छह, और ईपीएस भी उसी हिसाब से यहाँ पर घटता हुआ ईयरली बेसिस पे आया। तो ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस थोड़ा सा यहाँ पर JB CHEMICALS का थोड़ा सा कम होता हुआ नजर आया, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इस शेयर पे। ओके, यहाँ पर शेयर थोड़ा सा आ, कम परफॉर्मेंस यहाँ पर कर सकता है और गिरता हुआ नजर आ सकता है। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं एक last but not least PRAJ INDUSTRIES। आपको पता ही है एथेनॉल की की स्टोरी और एथेनॉल की बिजनेस की बात हो रही है, तो ये नंबर वन पे आता है। तो यहाँ पर देखिए 735 करोड़ का यहाँ पर इनकम है, इससे पहले 836 था, इससे पहले नौ सौ इक्यानवे था। तो ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस अच्छा है, बट क्वार्टरली बेसिस पे थोड़ा सा डल है। एक्सपेंसेस भी उसी तरीके से, और यहाँ पर तो प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करें तो 41 करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ है। इससे पहले यहाँ पर बात करें तो 22 करोड़ था। तो ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस ठीक है, बट क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पर थोड़ा सा डल रहा है। इसी तरीके से ईपीएस भी है। और PRAJ INDUSTRY की अगर हम बात करते हैं तो PRAJ INDUSTRY यहाँ पर आपके सामने है, यहाँ पर आप देख सकते हैं PRAJ INDUSTRY कंपनी का परफॉर्मेंस किस तरीके से यहाँ पर एकदम सपोर्ट पे चल रहा है, तो अच्छे खासे नंबर आए हैं, तो कोशिश हो सकती है इसकी यहाँ तक जाने की, और इसके बाद यहाँ पर ब्रेकआउट भी होता हुआ नजर आ रहा है। और अगर यहाँ से गिरा तो याद रखिए सीधे 300 तक आएगा, और 300 पे आता है तो एक लेने वाला यहाँ पर मौका रहेगा। तो ये पर्टिकुलर कंपनी थी, इनमें से एक आध दो कंपनी का छोड़ के बाकी सबके नंबर अच्छे आए हैं। तो यहाँ पर कल की डेट में देखिएगा कि किस तरीके से होता है। और वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर करिएगा ताकि इस तरह की वीडियो मिलती रहे, और चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को हिट करिएगा। Thank you so much, God bless.